दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं 1000 स्क्वायर फीट के छत में कितना सरिया लगेगा। जब आप लेंटर डलवाते हैं अपने घर में तो आपको ये कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं कि आपका अगर 20 बाई 50 का, सपोज दैट मैं एक हाउस प्लान लेकर चलता हूँ, बहुत ही सिंपल सा 20 बाई 50 का 20 फीट इसकी चौड़ाई है और 50 फीट इसकी लंबाई है। अब अगर हम इसको मीटर में कैलकुलेट करें तो अप्रॉक्स 6 मीटर में इसका चौड़ाई हो जाता है और 15 मीटर ये अगर मीटर में वैल्यू कैलकुलेट करें तो। तो इसमें कैसे आप पता कर सकते हैं कि कितना सरिया, कितने क्विंटल आपका सरिया लगेगा, इसी के विषय में आज हम चर्चा करेंगे। बहुत से लोगों को डाउट होता है जब आप घर बनवाते हैं तो छत में सरिया कितना लगता है। अगर आपका सपोज दैट एक हज़ार स्क्वायर फीट का एरिया है, अगर आपका 500 स्क्वायर फीट का है, 2000 का है, तो कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं कितने क्विंटल आपके छत में आपका जब लेंटर पड़ेगा, आपकी ढलाई होगी तो कितने क्विंटल सरिया लगेगा, उसको आज हम कैलकुलेट करते हैं। दोस्तों, इसको कहीं कहीं सरिया बोलते हैं, कहीं स्टील बोलते हैं, या अपनी अपनी अलग अलग भाषा भी डिपेंड करती है आप कहाँ से बिलोंग करते हैं। तो आज इसी के विषय में चर्चा करेंगे। तो पहले हम सबसे एरिया की बात कर लेते हैं। तो 20 फीट सपोज दैट मैं एग्जांपल ले, आपका प्लॉट का साइज 20 फीट चौड़ा है और 50 फीट लंबा है। अगर हम मीटर में कैलकुलेट करें तो 6 मीटर यहाँ पर आपका हो जाता है चौड़ाई और 15 मीटर हो जाती है लंबाई अप्रॉक्स में। क्योंकि अब हम बात कर लेते हैं, अब देखिए अगर हम सरिया की बात करें तो अगर आप ऐसा सरिया डालते हैं, मतलब कि 20 फीट का एक सरिया, तो ये 50 फीट लंबाई में पड़ेगा। तो जाहिर सी बात है लंबा ज़्यादा है तो जो ऐसी क्रॉस सरिया पड़ने वाली है, मेन जिसको बोलते हैं स्टील, ये आपकी नंबर्स आप में ज़्यादा रहेंगे। तो सबसे पहले हम ये फाइंड आउट करते हैं जो 20 फीट का सरिया पड़ने वाला है, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक एरिया 20 है, तो 20 फीट के कितने सरिया पड़ेंगे तो वो फाइंड आउट कर लेते हैं। तो सबसे पहले इसको फाइंड आउट करने का बहुत ही आसान तरीका होता है। तो आपको पता ये होना चाहिए कि जो सरिया की आपकी डिस्टेंस है वो कितने इंचेस पर डाल रहे हैं। तो दोस्तों जो देसी भाषा की बात करें तो जाल इसको बोलते हैं, जब सरिया बांधा जाता है छत में लेंटर डाला, इसको जाल बोलते हैं। तो जो स्टैंडर्ड साइज दोस्तों अलग-अलग होता है हर जगह। कोई बहुत ही अगर ऊंचा बिल्डिंग बनवाना चाहता है तो पास में सरिया डलवाता है, कोई 4 इंच पर डलवाता है, कोई 6 इंच पर डलवाता है, लेकिन मैक्सिमम साइज 6 है। और ज़्यादातर लोग गांव की अगर बात करें कई बार 6 इंच ही सरिया अप्रॉक्स पड़ता है। मैं 6 इंच ये जो इस डिस्टेंस की बात कर रहा हूँ, छः छः इंच पर एक सरिया पड़ रहा है। तो टोटल अगर हम बात करें यहाँ से यहाँ तक आपका जो सरिया पड़ेगा ये 50 फिट है, 50, क्योंकि ऐसा जो सरिया पड़ेगा वो लंबाई तो उसकी ज़्यादा होगी तो 50 फीट में। तो एक सरिया बात करें, अगर हम इन सरियों की बात करें जो 20 फीट का एक सरिया में फीट के 20 फीट लेंथ का जो आपका एक सरिया पड़ेगा ये 50 फीट में टोटल पड़ना है, तो एक 6 इंच पर पड़ रहा है तो ऐसा टोटल 50 फीट है, तो एक फीट में एक फीट की बात करें तो बारह इंच होता है, मतलब कि दो, एक फीट में दो सरिया पड़ेगा। तो आपका पचास फीट है टोटल, तो अगर हम एक फीट में दो पड़ रहा है तो पचास फीट मल्टीप्लाई टू कर दें तो आपका हंड्रेड सरिया प्लस एक एक्स्ट्रा पड़ेगा। क्यों एक्स्ट्रा पड़ेगा? क्योंकि जो लास्ट का सरिया उसको हम कैलकुलेट नहीं करते। तो एक सौ एक सरिया पड़ने वाले हैं आपके ये क्रॉस, समझ में आ गया होगा। क्योंकि अगर छः इंच आप एक फीट में बारह इंच होते हैं, छः इंच पर एक सरिया डाल रहे हैं तो बारह इंच में मतलब एक फीट में दो सरिया पड़ेगा पड़ेगा। ये समझ में आ गया होगा। तो फिफ्टी जो ट्वेंटी फीट लेंथ का सरिया पड़ेगा या छः मीटर का पड़ेगा तो वो आपका पचास मल्टीप्लाई टू, क्योंकि पचास फीट इसकी लंबाई है और एक एक्स्ट्रा आपको ऐड कर दें तो एक सौ एक सरिया ऐसे होंगे जो ट्वेंटी फीट के ऐसे ऐसे पड़ेंगे। अब हम बात करते हैं जो ऐसे सरिया पड़ेंगे वो कितने पड़ेंगे, उसको नंबर आप फाइंड आउट कर लेते हैं। तो इनके भी बीच के अगर हम छः इंच डिस्टेंस रखें तो ये बीस फीट में पड़ने हैं। तो जो पचास फीट लेंथ का सरिया आपका पड़ेगा वो पड़ने वाला है पचास फीट लेंथ का कितना पड़ेगा, वो पड़ना है ट्वेंटी फीट में, तो ट्वेंटी फीट मल्टीप्लाई दो इसमें भी पड़ेगा, मतलब कि चालीस प्लस एक एक्स्ट्रा ऐड करते हैं जो लास्ट वाला सरिया होगा उसके उस वो यहाँ पर काउंट नहीं होता है, तो फोर्टी वन सरिया या बोल दें ऐसे बार बोल सकते हैं, जो भी आप चाहें वो बोल सकते हैं। तो आपको जो चौड़ाई में पड़ेगा वो एक सौ एक सरिया और लंबाई में जो पड़ेगा इकतालीस सरिया पड़ेंगे। अब हम कैलकुलेट, ये तो मैं फाइंड आउट कर लिया कि हमने इतने सरिया लगेंगे। अब फाइंड आउट करते हैं इनका वेट। तो वेट देखिए क्या होता है, कोई जब छत डलवाता है तो कोई तीन इंच का सरिया लगवाता है, कोई चार इंच का लगवाता है, मतलब कोई या तो देखियो अगर हम इंच की बात करें तीन इंच में अप्रॉक्स आठ एम एम होते हैं और तीन इंच में अप्रॉक्स में आठ एम एम होते हैं और फोर इंच की सरिया में अप्रॉक्स यहाँ पर ten M M three point something होता है, तो टेन मैं अप्रॉक्सीमेटली ले रहा हूँ। तो आप किस मोटाई का सरिया डाल रहे हैं तो मोटाई पे डिपेंड करता है, वेट इंक्रीज हो जाता है। तो मैं यहाँ पर एग्जांपल ले कर चल रहा हूँ थ्री इंचेस का, कि आप जो भी सरिया लगा रहे हैं तीन इंच मतलब आठ एम एम मोटा सरिया यहाँ पर लाग लगा रहे हैं। तो वेट फाइंड आउट करने के लिए एक फार्मूला होता है, सरिया का अगर वेट फाइंड आउट करना है D square into L upon one sixty two point, ये थंब रूल है दोस्तों, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फार्मूला है वेट फाइंड आउट करने का सरिया का। अब हम बात करते हैं डी यहाँ पर जो है दोस्तों डायामीटर, डायामीटर किसका है, सरिया का या बार का। डायामीटर की बात कर रहे हैं, जैसे कि मैं जो एग्जांपल लेकर चल रहा हूँ एट एम एम, यहाँ एम एम में वैल्यू रखना है आपको, तो एट एम एम यहाँ पर डायामीटर, डी की वैल्यू कितनी होगी एट एम एम। एल की बात करें तो आप कौन वाला, ये वाली सरिया का वेट निकाल रहे हैं, एक सौ एक जो सरिया है या ये वाला, तो एल यहाँ पर लेंथ होता है, ठीक है, वो आपको मीटर में रखनी होती है, वो जो कि आप रखेंगे मीटर में, ओके, इसकी वैल्यू आपको मीटर में रखनी होती है। तो दोस्तों फाइंड आउट कर लेते हैं वेट। तो सबसे पहले जो ट्वेंटी फिट लेंथ है, मतलब ये वाले सरिया जी पड़ेंगे, ये कितने सरिया पड़ेंगे, इनका वेट क्या होगा। तो मैं इसको सिक्स मीटर में जो सरिया पड़ने वाला है मीटर में, ये सिक्स मीटर था जो, इसको सिक्स मीटर बोल सकते हैं, ट्वेंटी फीट, इसमें कितने सरिया ऐसे ऐसे कितना वेट होगा उनका। तो फार्मूला होता है डी स्क्वायर, मतलब कि लेंथ है आपका एट एम एम का सरिया, मतलब तीन इंच का सरिया के स्क्वायर मल्टीप्लाई वेट, मतलब लेंथ सॉरी, तो छः मीटर, मीटर में यहाँ रखेंगे अपॉन one sixty two point two. तो इसको आप कैलकुलेट कर लें, जो भी आएगा ये अप्रॉक्स में मैं, मैंने ऑलरेडी यहाँ पे कैलकुलेट कर रखा है, ये आपका आता है two point three six K G. मतलब जो एक सरिया ये पड़ा, एक सरिया का वेट आ गया two point three six K G. तो जो छः मीटर में नंबर ऑफ सरिया मैं ऑलरेडी फाइंड आउट कर चुका हूँ, एक सौ एक सरिया लगने वाले हैं। तो एक सरिया का वेट हो गया टू पॉइंट थ्री सिक्स, तो two point three six into one zero one sariya जो लगेंगे तो उसका जो वेट आ जाएगा two three nine point one one K G, मतलब कि दो कुंटल उनतालीस के जी। ये तो आ गए जो आपके छः मीटर लंबाई में सरिया पड़ेंगे इनका वेट। अब हम बात करते हैं जो ऐसे लंबाई में पड़ने वाले हैं जो फिफ्टीन मीटर के, उनका वेट निकाल लेते हैं। तो मतलब कि जो पंद्रह मीटर के सरिया पड़ने वाले हैं उनका वेट, तो एट एम एम मतलब कि मैं यहाँ पर तीन इंच का सरिया यहाँ भी लगा रहा हूँ, तो ये, ये मीटर में वैल्यू रखनी, मतलब कि पंद्रह मीटर का और अपान one sixty two point two. तो ये फाइंड आउट करते हैं, तो ये आपका अप्रॉक्स आप इसके जब कैलकुलेट करेंगे तो इसकी जो वैल्यू निकलती है five point nine one K G. जो लंबा वाला सरिया होगा दोस्तों पड़ेगा वो एक सरिया के वेट five point nine one K G होगा। तो टोटल जो लंबा लंबे वाले सरिया पड़े थे इकतालीस, आपको मैंने ऑलरेडी कैलकुलेट किया था, तो five point nine one multiply forty one, तो ये नंबर ऑफ वैल्यू जो निकलेगी दो क्विंटल बयालीस किलो सिक्स सिक्स के जी। तो ये आपका जो चौड़ाई में सरिया पड़ने वाला है उसका वेट है दो कुंटल उनतालीस किलो, और जो लंबाई में सरिया पड़ने वाला है वो दो कुंटल बयालीस किलो। अप्रॉक्स में देखिए वही राउंड फिगर आ गया। तो अब इनको ऐड कर लेते हैं, तो इसको मैं चालीस कंसीडर कर लेता हूँ, तो दो चालीस ये हो गया और दो चालीस ये, तो ये टोटल अगर हम ऐड करें चार अस्सी अप्रॉक्स में के जी, मतलब जो आपका लेंटर डालने में, छत बनाने में चार क्विंटल अस्सी किलो सरिया लगने वाला है। अगर हम कॉस्ट की बात करें तो ये दोस्तों अलग अलग शहरों पर डिपेंड करता है। तो टोटल कॉस्ट अगर हम चार किलो अस्सी के जी, चार क्विंटल दोस्तों, चार का कॉस्ट की बात करें तो अप्रॉक्स में पैंतालीस सौ रुपये के जी, पैंतालीस सौ रुपये क्विंटल पड़ता है, मतलब पैंतालीस सौ रुपये क्विंटल। तो फोर पॉइंट एट कर दें, ये के जी में दोस्तों वैल्यू मैंने निकाली, ये यहाँ पर क्विंटल हो गया, ठीक है, फोर पॉइंट एट। तो इसको जो भी मल्टीप्लाई करने हैं, पाँच क्विंटल है तो अप्रॉक्स में आपका अठारह हज़ार जो भी वैल्यू आए वो आपका यहाँ पर उतने किलो आपका सरिया लगने वाला उतने रुपए का। तो आप यहाँ पर अगर आपके यहाँ चार हज़ार रुपये क्विंटल सरिया चल रहा तो आप चार में ऐड करें, आपके यहाँ पैंतालीस सौ चल रहा तो पैंतालीस, तो मैं एवरेज राउंड फिगर चार हज़ार लेता हूँ, तो इक्कीस हज़ार रुपये का आपका सरिया यहाँ पर इक्कीस हज़ार दो सौ रुपये का अप्रॉक्स मैंने वैल्यू निकाली दोस्तों, आप कैलकुलेट कर लें। अप्रॉक्स में इक्कीस हज़ार रुपये का आपका सरिया एक हज़ार स्क्वायर फीट का जो छत बनाएंगे उसमें लगेगा। तो ये तो इसकी कॉस्ट की बात होगी, नंबर ऑफ सरिया और क्विंटल में कैसे फाइंड आउट करते हैं मैंने आपको बता दिया। बहुत सिंपल है, सबसे पहले नंबर ऑफ सरिया निकाल लीजिए। तो यहाँ पर जो ऐसे ऐसे डालेंगे, पचास है तो पचास एक फिट में आपका दो सरिया पड़ रहा है, तो पचास फीट में सौ प्लस एक एक्स्ट्रा तो एक सौ एक सरिया आ गया। जो ऐसे डालेंगे तो वही फंडा यहाँ भी है, यहाँ पे इकतीस आ गए, सॉरी फोर्टी वन आ गए। और इनको वैल्यू आप मीटर में सिलेक्ट कर लें। और एक फार्मूला होता है वेट फाइंड आउट करने का, D square into L upon one sixty two point two, इसमें वैल्यू पुट करेंगे तो आपका टोटल केजी में सरिया आ जाएगा मल्टीप्लाई करने के बाद, और इसको ऐड करके आप क्विंटल में निकाल लें और उसकी वैल्यू फाइंड आउट कर लें। तो ये बहुत ही बेसिक फंडा होता है, आप कैसे छत में सरिया निकाल सकते हैं, कितना क्विंटल उसमें लगने वाला है। अब आप पे डिपेंड करता है आप किस सिटी में रहते हैं, वहाँ पर अलग अलग डिफरेंट प्राइस होता है दोस्तों स्टील का, तो फाइंड आउट कर लें। तो ये वीडियो आपका कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं, और अगर आप और भी कुछ चाहते हैं कि इसमें बालू वगैरह कितना लगेगा, गिट्टी कितना लगेगा, या लेबर कॉस्ट क्या होता है, वो सब भी मैं फाइंड आउट कर दूंगा। तो ये पूरा वीडियो था, कैसा लगा हमें कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thanks for watching.